ओके, तो आज हम आगे जो बात कर रहे हैं anatomy ऑफ मोनोकोट रूट को थोड़ा सा डिटेल से पढ़ लेते हैं। यानी मोनोकोट का मतलब होता है एक बीज पत्री। क्या होता है?
एक बीज
और रूट का मतलब आप जानते हो, और anatomy मतलब शारीरिकी। तो एक बीज पत्री पादपों की जो रूट है उसकी आप शारीरिकी पढ़ोगे। क्या पढ़ोगे? क्लियर। तो सामने एक डायग्राम दिखा रखा है, ठीक है। डायग्राम थोड़ा ब्लर है लेकिन मैं बोल के आपको समझा दूंगा। एक्चुअल में स्टार्टिंग चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो इसके कुछ पार्ट होते हैं। जैसे हम पहली अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप रूट को पढ़ रहे हो। किसको पढ़ रहे हो? रूट को। तो रूट की बात जहाँ पर आती है ना भाई, वहां पर आप बाह्य त्वचा की जगह अगर मूलीय त्वचा लिख दो तो ज़्यादा बेटर रहेगा ना। रहेगा कि नहीं रहेगा? रहेगा ना। मूलीय त्वचा, इस मूलीय त्वचा को इंग्लिश में कहा जाता है एपीब्लेमा। अब देख लो आप डायग्राम में एपीब्लेमा कहाँ नजर आ रहा है, ठीक है। ये एपीब्लेमा आपको दिखाई दे रही है। इस एपीब्लेमा की जो सेल होती हैं, पहली बात तो इनकी जो सेल होती हैं वो पेरेन्काइमेटस होती हैं और थिन लेयर वाली होती हैं, थिन वाल वाली प्रेजेंट होती हैं। कैसी होती हैं? थिन वाल वाली होती हैं। तो ये अपनी आउटग्रोथ के कारण, किसके कारण है? आउटग्रोथ क्या होती है? बाहर की वृद्धि। आउटग्रोथ के कारण ऐसे हेयर लाइक स्ट्रक्चर बनाती है, जिसको आप कहते हो रूट हेयर। क्या कहते हो? यानी मूल रोम। क्या कहोगे? क्लियर। अभी आप ये कहें कि सर एपीब्लेमा क्या है, तो आप बता सकते हो एपीब्लेमा क्या है। एपीब्लेमा जो है वो रूट के ऊपर की बाहर की त्वचा, जिसको आप एपीब्लेमा कह रहे हो। क्या कह रहे हो? और एपीब्लेमा की जो सेल होती हैं वो ही अतिवृद्धि करके मूल रोम का निर्माण करती हैं। किसका निर्माण करती हैं? क्लियर, बात समझ में आई? अच्छा, मूल रोम जब बन जाते हैं तो यहाँ पर दूसरी बात आती है स्टोमेटा की। किसकी आती है? स्टोमेटा। और एक बात आती है क्यूटिकल की।
तो both structure cuticle and stomata are absent on the epiblema. यानी यहाँ पर स्टोमेटा और क्यूटिकल जो होते हैं वो अनुपस्थित होते हैं। रीजन आपको पता है भाई, मूल के अंदर स्टोमेटा का क्या काम है, पत्ती में तो काम रहे तो बात, और मूल के अंदर यदि मूल के बाहर उसको ट्रांसपेरेंट बना दिया गया, मतलब उसको वाटरप्रूफ बना दिया गया, तो जल तो अंदर ही नहीं जाएगा। तो क्या मतलब हुआ? तो क्यूटिकल की लेयर तो आप जानते हो मोम जैसी लेयर होती है जो पत्तियों की बाह्य त्वचा पर पाई जाती है, वहाँ तो इसका काम है, लेकिन अंदर इसका क्या काम है? कोई काम नहीं है ना। तो आप क्या कहोगे कि जो एपीब्लेमा है वहाँ पर स्टोमेटा और क्यूटिकल जो होते हैं वो एब्सेंट होते हैं। क्या कहोगे? स्टोमेटा एंड क्यूटिकल जो है वो एब्सेंट होते हैं किसके ऊपर? एपीब्लेमा के ऊपर। किसके ऊपर? ठीक है, बात समझ में आई। एपीब्लेमा के जस्ट नीचे कॉर्टेक्स सेल होती हैं। कौन सी सेल होती हैं? कॉर्टेक्स सेल की अगर हम बात करें तो ये जो कॉर्टेक्स सेल होती हैं इसके अंदर ये जो सेल हैं ये मल्टीलेयर्ड होती हैं। कॉर्टेक्स सेल, अच्छा ये एपीब्लेमा सिंगल लेयर है भाई, एपीब्लेमा सिंगल लेयर है, but the cortex cell are multilayer, arrange in the multilayer. Multilayer मतलब बहुस्तरीय। इसकी जो कोशिकाएं होती हैं वो बहुस्तरीय होती हैं, थोड़ी थिन होती हैं, इंट्रासेलुलर स्पेस इनमें होता है। ऐसी बात नहीं है कि इनमें इंट्रासेलुलर स्पेस नहीं होता है, इंट्रासेलुलर स्पेस इनके अंदर प्रेजेंट होता है। क्लियर बात? अच्छा, कॉर्टेक्स की जो सेल हैं वो ज़्यादातर अगर हम देखें तो फूड स्टोरेज का काम करती हैं। किसका काम करती हैं? फूड स्टोरेज का काम करती हैं। कॉर्टेक्स की जो सेल होंगी वो फूड स्टोरेज का काम करती हैं। ठीक है, let's start anatomy of monocot root. अब इसमें सबसे पहले हम बात कर रहे हैं किसकी? एपीब्लेमा की। यह सबसे बाहरी एक कोशिकीय परत है, इसकी भित्ति पतली होती है, इसकी भित्ति पतली होती है। ठीक है।
तो क्या मैंने आपको यही बताया था? Am I right? Clear? Cutin यानी cuticle are absent on the epiblema. जो क्यूटिकल है वो अब्सेंट रहेगा। क्यों रहेगा? क्यों रहेगा? क्योंकि क्यूटिकल जो होता है वो मोम जैसा पदार्थ होता है, और यदि रूट के ऊपर वो आ जाता है तो रूट के अंदर मोम जैसा पदार्थ बनने लग गया तो वाटर का जो अंदर जाने का जो अवशोषण की जो क्रियाविधि है वो बंद हो जाएगी और पौधा मर जाएगा। तो रूट के ऊपर है, उसका काम ही नहीं है क्यूटिकल का। शेप की अगर हम बात करें तो ये देखो अलग से बात आ गई कि जो एपिब्लेमा की सेल होती हैं वो कैसी होती हैं, अंडाकार हो सकती हैं और आयताकार हो सकती हैं। इस सेल, ये जो सेल है यही अपनी आउटग्रोथ करके क्या बनाती है, रूट हेयर। अब आपसे कोई रूट हेयर का काम पूछ ले तो आप आसानी से बता सकते हो। What is the function of root hair? Root hair का फंक्शन क्या है भाई? क्या करता है? मृदा से जल तथा खनिज लवणों का अवशोषण करता है, जो कॉर्टेक्स को देता है, कॉर्टेक्स आगे जाके एंडोडर्मिस को देता है, एंडोडर्मिस आगे जाके पेरिसाइकिल, पेरिसाइकिल से जाइलम, फ्लोएम सबके पास पहुंचता रहता है। तो ये बात मैंने आपको बता दी। अब ये बात वापस से आ रही, क्यूटिकल स्टोमेटा आर एब्सेंट कहां पर? एपिब्लेमा पर। एपिब्लेमा क्या है? मूलीय त्वचा। क्या है? मूलीय त्वचा। ठीक है, बात समझ में आई। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो मूलीय त्वचा के बाद कॉर्टेक्स आती है। मूलीय त्वचा के बाद क्या आएगी? कॉर्टेक्स। कॉर्टेक्स आर मल्टीलेयर। ये क्या होगी? मल्टीलेयर होती है, थिक लेयर है इसमें, थिन नहीं होती है, मोटी होती है। अच्छा, टीनोस्पोरा, ट्रापा, ऑर्किड, ये तीन plants के नाम दिए गए हैं आपको। कौन कौन से? टीनोस्पोरा, ट्रापा, ऑर्किड की जो रूट होती है उसके अंदर जो कॉर्टेक्स की सेल होता है वहां पर क्लोरोप्लास्ट भी होता है। एक्चुअल में क्लोरोप्लास्ट आपको लीफ में देखने के लिए मिलेगा, लेकिन यहाँ पे एक्सेप्शन आ रहा है थोड़ा सा, तो आप याद रख लेना। ऑर्किड है, ट्रापा है, टिनोस्पोरा है, इनकी जो रूट है, इनकी रूट के अंदर जो कॉर्टेक्स सेल होती है वहां पर कॉर्टेक्स सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट भी होता है। तो इट मीन्स दीज सेल जो हैं, these cell are accumulate the food, यानी ये कोशिकाएं क्या करती हैं? फूड को संग्रहित करती हैं। क्या करती हैं? ये फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया करेंगी। इसलिए मैंने कह दिया कि कॉर्टेक्स की जो सेल है वो फूड स्टोरेज का काम करती है। तो क्या मैंने गलत कहा आपको? बात समझ में आई? ठीक।
Cortex cell storage the food, क्या काम करती है? फूड को स्टोर करने का। अच्छा, ओल्ड पार्ट में जो कॉर्टेक्स सेल होती हैं वो थोड़ी मोटी हो जाती है, इससे भी मोटी। क्यों? क्योंकि वहां पर डिपोजिशन हो जाता है सुबेरीन जैसे पदार्थों का। सुबेरीन, लिग्निन, ये बहुत टफ पदार्थ होते हैं। क्या होते हैं? टफ पदार्थ होते हैं। तो जो सेल वॉल को पूरी को टफ कर देते हैं एकदम, प्लाज्मोडेस्मेटा वगैरह सब कुछ बंद कर देते हैं, ये टफ होते हैं थोड़े से। तो जो ओल्ड पार्ट होते हैं कॉर्टेक्स के, उनके अंदर ये जो ओल्ड पार्ट जो कॉर्टेक्स सेल है, ओल्ड पार्ट में जो कॉर्टेक्स की कोशिकाएं हैं, यानी पुराने भागों में जो वलकूट की कोशिकाएं हैं, कन्वर्ट इनटू एक्सोडर्मिस। देखो epiblema, epiblema is the part of epidermis, याद रखना एपिडर्मिस ही। देखो आप मूल में बोल रहे थे एपिडर्मिस, यहाँ पे बोल रहे हो आप एपिब्लेमा। अगर वो फिर भी समझ में नहीं आ रहा तो आप इसको एपिडर्मिस ही बोल देना भले, तो भी सही है। एपिडर्मिस के नीचे कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स के नीचे एंडोडर्मिस, एंडोडर्मिस के नीचे पेरिसाइकिल, पेरिसाइकिल के नीचे वैस्कुलर बंडल, वैस्कुलर बंडल के नीचे पिथ। सारी चीजें एक ऐसे नीचे तक जाती जा रही हैं। अब यहां पर यह बात है कि ये कन्वर्ट इनटू एक्सोडर्मिस। अब आप बोल रहे हो कि एक नई चीज आ गई यहां पे एक्सोडर्मिस। तो एक्सोडर्मिस और एपिडर्मिस दोनों अलग अलग चीजें हैं। आप कभी एपिडर्मिस आप बोलो कि एपी का मतलब बाहर होता है और एक्सो का मतलब भी बाहर होता है, तो दोनों आप उसका नाम नहीं लिख के आना ऐसे। एक्सोडर्मिस एक्चुअल में कॉर्टेक्स की कोशिकाएं होती हैं जो एंडोडर्मिस की तरह बन जाती हैं, बस उनको एक्सोडर्मिस कहा जाता है। यानी कॉर्टेक्स की पुरानी कोशिकाएं कन्वर्ट हो जाती हैं ऐसी कोशिकाओं में जो जस्ट लाइक लग रही हैं किसकी तरह, एंडोडर्मिस की कोशिकाओं की तरह लग रही हैं। किसकी तरह लग रही हैं? उनको एक्सोडर्मिस कहा जाता है। तो अब आपको पता होना चाहिए ऐसा क्यों हुआ, इतनी टफ क्यों हुई। तो पॉसिबल है कि सेलुलोज की जगह कोई ना कोई रासायनिक पदार्थ और डिपॉजिट हो गया। डिपोजिशन क्यों हो रही है इनमें? क्योंकि सेलुलोज की अगर आप बात करो तो ये संतृप्त हाइड्रोकार्बन होते हैं। क्या होते हैं? तो अपनी बॉन्डिंग तोड़ के किसी को जोड़ सकते हैं। संतृप्त हाइड्रोकार्बन का मतलब समझते हो ना आप?
जो और कहीं किसी के साथ क्रिया नहीं करे, बंध नहीं बनाए। और ये सेलुलोज वगैरह है, हेमिसेलुलोज है, संतृप्त हाइड्रोकार्बन है, तो अपनी बॉन्डिंग तोड़ के किसी और को जोड़ लेते हैं अपने साथ। तो यहाँ पर डिपोजिशन हो जाती है किसकी? सुबेरिन की। सुबेरिन एक टफ पदार्थ होता है, सीमेंट जैसा, जो वहाँ पे जाके जम जाता है सुबेरिन। इस कारण जो कॉर्टेक्स की सेल थी, पुरानी सेल, वो जस्ट लाइक लगने लग जाती है एंडोडर्मिस की सेल की तरह ही। किसकी तरह लगने लग जाती है? क्लियर बात। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखो एंडोडर्मिस, ये एंडोडर्मिस है, यहाँ पर ये एंडोडर्मिस है, ये चलो हम रेड पेन से ही करते हैं ना, ये एंडोडर्मिस है, ये एंडोडर्मिस, और इसके नीचे ये दिखा रहा है कि ये पेरिसाइकिल है। क्या है ये? पेरिसाइकिल है। लेकिन ध्यान रहे, एक बीजपत्री पादपों में जो पेरिसाइकिल होती है वो कमज़ोर होती है, इतनी स्ट्रांग नहीं होती है, इसलिए इनके अंदर द्वितीयक ग्रोथ भी नहीं होती है, एक प्रकार से न के बराबर ही होती है इनमें पेरिसाइकिल। अब ये एंडोडर्मिस, एंडोडर्मिस में आप क्या बोलोगे? Below the cortex cell endodermis are present. Endodermis की जो लेयर है वो सिंगल लेयर में ही होती है, मल्टीपल लेयर में नहीं होती। कैसी होती है? सिंगल यानी एक परत में ही होती है, ठीक है। अच्छा, अब हम ये बात करें तो एंडोडर्मिस की जो सेल है, एंडोडर्मिस की जो सेल है वो आपको कैसी मिलेंगी? सॉफ्ट मिलेंगी? नहीं मिलेंगी। जब आप पहले ये कह रहे हो कि कॉर्टेक्स की सेल, पुरानी सेल कॉर्टेक्स की, और उनमें सुबेरिन जम जाता है, कॉर्टेक्स की पुरानी सेल में सुबेरिन जम जाता है, तो वो एंडोडर्मिस जैसी लगने लग जाती है। तो अब ये सोचो एंडोडर्मिस में कमज़ोर क्यों हो गया? एंडोडर्मिस में तो पहले से जमा हुआ मिलेगा आपको सुबेरिन और लिग्निन। इनके जमने के कारण यहाँ पर विशेष प्रकार की पट्टियाँ बन जाती हैं, जिनको कैस्पेरिन पट्टियाँ कहा जाता है। कौन सी पट्टियाँ? कैस्पेरिन पट्टियाँ कहा जाता है। कैस्पेरिन पट्टियाँ बन जाती है। और जिन स्थानों पर कैस्पेरिन पट्टियाँ नहीं होती उनको पथ कहते हैं। पथ, पिथ नहीं, पथ, रास्ता हो गया एक तरीके से, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे देखें आगे, एंडोडर्मिस सिंगल लेयर है भाई, आपको ये बात बोलनी है पहले, क्या है? Single layer below the cortex. इसकी जो सेल है वो ढोलक आकार, जैसे ऐसे ढोलक नहीं होता है क्या, ऐसे ऐसे, मतलब कुछ इस प्रकार से।
इसको ढोलक आकार कहते हैं। ऐसे ढोलक नहीं होता है क्या ऐसे, इसको ढोलक आकार कहते हैं, ठीक है। तो कॉर्टेक्स की जो सेल है वो यहां पर कैसी मिलेगी आपको, ढोलकाकार, ठीक है। अच्छा, अगर आगे अगर हम बात करें, कॉर्टेक्स के नीचे आपको मिल रहा है क्या, एंडोडर्मिस। क्या मिल रहा है भाई, एंडोडर्मिस। अच्छा, एंडोडर्मिस की जो सेल है वो सिंगल लेयर में है। कैसी है, प्रेजेंट इन सिंगल लेयर, ठीक है। और इसमें कुछ रासायनिक पदार्थों का डिपोजिशन हो जाता है, जस्ट लाइक सुबेरिन, लिग्निन। कैसे, सुबेरिन और सुबेरिन, लिग्निन, इनके जम जाने से यहां पर विशेष प्रकार की स्ट्रिप बन जाती है। क्लियर बात, क्लियर समझ में है? इनके डिपोजिशन हो जाने पर एंडोडर्मिस में विशेष प्रकार की स्ट्रिप बन जाती है। इन स्ट्रिप को कहा जाता है कैस्पेरिन स्ट्रिप। क्या कहा जाता है, कैस्पेरिन स्ट्रिप। तो यहां पर अगर हम देखें तो लिग्निन सुबेरिन के जमाव से क्या बन जाता है, फॉर्म कैस्पेरिन स्ट्रिप। कौन सी स्ट्रिप बन जाती है? क्लियर बात आई समझ में? ठीक है, रिवाइज करवाऊंगा, पूछूंगा भी मैं आपसे। आगे अगर हम देखें, जिन स्थानों पर कैस्पेरिन स्ट्रिप नहीं होती उन्हें आप क्या कहोगे, पथ। क्या कहोगे? तो इस चीज को हम एक बार वापस से दोहरा लेते हैं। सबसे बाहर एपिब्लेमा, एपिब्लेमा के अंदर स्टोमेटा आर अब्सेंट, स्टोमेटा नहीं होते, but root hair are present, root hair are present, ठीक है। अच्छा, अगर ये देखा जाए कि जो रूट हेयर है, रूट हेयर की अगर हम बात करते हैं तो जो ऐसे हेयर जैसी स्ट्रक्चर जो होती है ना, वो स्टेम पर भी आपको मिल सकती है। कहाँ पर मिल सकती है? स्टेम पर भी मिल सकती है, ठीक है। उसके जस्ट नीचे कौन सी लेयर आ रही थी? कॉर्टेक्स। कौन सी? कॉर्टेक्स जो है वो मल्टी लेयर थी भाई। कैसी थी? मल्टी लेयर थी, ठीक है। मल्टी लेयर मतलब कई लेयर में, सिंगल लेयर मल्टी लेयर का भी आपको ध्यान रखना है यहाँ पे, ठीक है। कॉर्टेक्स की कुछ सेल यानी कुछ प्लांट में एक्सेप्शन ऑफ biology होगा ये, जैसे ट्रापा है, ऑर्किड है, ठीक है, इनके अंदर जो कॉर्टेक्स की जो सेल है उनके अंदर क्लोरोप्लास्ट भी प्रेजेंट होता है। अब जहां पर क्लोरोप्लास्ट है तो आपको पता होना चाहिए भी क्लोरोप्लास्ट क्या काम करके देगा, क्या काम करके देगा क्लोरोप्लास्ट? फोटोसिंथेसिस करेगा, क्या करेगा? और वो फोटोसिंथेसिस कर रहा है तो फोटोसिंथेसिस वो अपने पास कर रहा है, तो वो भोजन को, अपने बनाए हुए भोजन को बाहर थोड़ी किसी के पास जमा करेगा। वो किसके पास जमा करेगा? खुद के पास ही जमा करेगा। तो खुद के पास जमा करेगा तो हम कह सकते हैं इस बात को कि जो कॉर्टेक्स की सेल होती हैं वो फूड का भी क्या कर सकती हैं, स्टोरेज कर सकती हैं। इसके जस्ट, अच्छा एक बात और आई थी इसके अंदर, exodermis. What is exodermis? Exodermis cortex के अंदर जो ओल्ड सेल होती हैं उनके अंदर जब सुबेरिन जमा होने लग जाता है तो जस्ट लाइक एंडोडर्मिस किसके तरह हो जाती हैं, उन्हीं को एक्सोडर्मिस कहा जाता है। फिर बात आ गई थी एंडोडर्मिस की, ये किसके नीचे होती है? एंडोडर्मिस किसके नीचे प्रेजेंट होती है भाई? एंडोडर्मिस की अगर आप बात करो तो किसके नीचे एंडोडर्मिस? कॉर्टेक्स के नीचे। क्लियर, सिंगल लेयर में। और इसके अंदर विशेषता, इसकी विशेषता क्या है? Casparian strip are present in the endodermis cell. किसके अंदर प्रेजेंट होती है? एंडोडर्मिस सेल के अंदर। ठीक है, उसके बाद में हम बात करेंगे पेरिसाइकिल की। ये जो पेरिसाइकिल की अगर हम बात करें तो जो एक बीजपत्री पादप होते हैं, मोनोकोट जो प्लांट हैं, उनके अंदर पेरिसाइकिल जो होता है वो प्रेजेंट होता है, लेकिन कमजोर होता है, कम होता है। ठीक है, अगर आपसे पूछ लिया जाए पेरिसाइकिल का काम क्या होता है, तो पेरिसाइकिल क्या करेगा भाई? पेरिसाइकिल क्या करेगा? सेकेंडरी ग्रोथ के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। और जैसे मूल है, मूल से लेटरल रूट और निकल रही है, पार्श्वीय मूल और निकल रही है, तो ये सारा डिपेंड रहता है किसके ऊपर? पेरिसाइकिल के ऊपर। क्लियर। अब यहाँ पे देखो आप प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम, दो बातें और, और प्रोटोजाइलम, मेटाजाइलम और फ्लोएम। डायग्राम क्लियर नहीं है, मैं आपको वैसे दिखा रहा हूं आपको। देखो ये ये डायग्राम, ये नाम दे रखा है मेटाजाइलम का, किसका दे रखा है? और ये दे रखा है प्रोटोजाइलम का, किसका दे रखा है? प्रोटोजाइलम। क्लियर। और ये दे रखा है फ्लोएम का। समझ में आ रहा है? डायग्राम दिख रहा है? प्रोटोजाइलम, मेटाजाइलम, प्रोटोजाइलम, मेटाजाइलम, क्या अंतर है भाई प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम? प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम क्या अंतर है? जो पहले बन रहा है वो प्रोटोजाइलम और जो बाद में बन रहा है वो मेटाजाइलम।
जो बाहर बन रहा है प्रोटोजाइलम, जो बाहर बन रहा है प्रोटोजाइलम और अंदर बन रहा है वो मेटाजाइलम। जब बाहर प्रोटोजाइलम हो और अंदर मेटाजाइलम हो, इस फॉर्म को क्या कहा जाता है? बाह्य अधिदारुक। क्या कहा जाता है? तो क्या आप यहां पे ये देख के बता सकते हो कि यहां पे बाह्य अधिदारुक वाली फॉर्म नजर आ रही है? बता सकते हो? क्लियर। अच्छा, मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, यहां पर जो सेवन बंडल है उसका अरेंजमेंट कैसा है बच्चों? सेवन बंडल का अरेंजमेंट कैसा है? अरे ये कैसा है? एक बार जाइलम, एक बार जाइलम, एक बार फ्लोएम, एक बार जाइलम, एक बार फ्लोएम, एक बार जाइलम, एक बार फ्लोएम। अरे ये हो गया ना क्रम, त्रिज्या के अनुरूप आप त्रिज्या निकाल रहे हो। अरे ये कैसा फॉर्म, कैसी फॉर्म हो गई? अरे ये फॉर्म। क्लियर। बीच में क्या होता है? पिथ। पेरिसाइकिल एंडोडर्मिस के नीचे कहां प्रेजेंट होती है? सिंगल लेयर पेरेन्काइमी कोशिकाओं की बनी हुई। पार्श्व मूल की उत्पत्ति इसी से होती है। केंद्रीय भाग में पिथ होता है और पिथ के चारों ओर क्या होता है? अच्छा, पिथ के चारों ओर होता है सेवन बंडल। क्या होता है? और पिथ का काम भी क्या होता है? स्टोरेज ऑफ फूड, भोजन का संग्रह करना। नेक्स्ट अगर हम बात करें वेस्कुलर बंडल की, तो वेस्कुलर बंडल में आपके आ जाएंगे जाइलम एंड फ्लोएम। तो यहाँ पर जाइलम और फ्लोएम कौन से फॉर्म में होते हैं? ये ज्यादातर केस में दिखा रखा है। कितने हो सकते हैं? छह, छह छह हो सकते हैं। कितने हो सकते हैं? जाइलम की अगर फॉर्म देखें तो कौन सी आ रही है? बाह्य अधिदारुक। ठीक है, यहाँ पे जो पिथ होते हैं वो वेल डेवलप्ड होते हैं, लेकिन द्विबीजपत्री पादपों में पिथ जो होते हैं वो थोड़े कमजोर होते हैं। यहाँ पे पेरिसाइकिल थोड़ी कमजोर होती है, द्विबीजपत्री पादपों में पेरिसाइकिल ज्यादा स्ट्रांग होती है। क्लियर बात समझ में आई? ठीक है, तो मेरे ख्याल से ये आपको समझ में आ गया अच्छे से। ऐसी कोई बात नहीं है जो आप इसमें अंतर नहीं कर सकते और इसको समझा नहीं सकते। ठीक है, ओके।